तो आज मैं आप लोग के साथ सेयर करने वाली हूं दो बीड़ुफुल पतले एंड हलके बालों में बन हेर स्टाइल जो की हाई बन है इस तरीके से निकल जाते हैं तो आपको एक सेटिंग स्ट्रे लेए अच्छा होता है बट मैंने यह एंजो का है इससे मेरे बहुत अच्छे से इसके बारे मुझे अच्छे से पता है तो इसको अपलाई कर दोगे तो आपका जहां से बेबी हेर या फिर स्टाइक का हेर निकलता है तो अप उसको अच्छे से सेट कर सकते हो तो पतले हलके वालों में कलचर की मद्द से दो बीडुफुल से हाई बन हेर स्टाइल बताने वाली हूं तो वीडियो को एंड तक द क्रियेटिव हेर स्टाइल जो होते हैं जैसे कि जिक में बहुत जारे फ्लावर्स वगराई उच्कियते हैं वह आप मत बनाएगा लेकिन इस टाइप के जो सिंपल से हाई बन बताती हूं वह बना सकते हो का पे काफी अच्छा सूट करेगा तो आयोग को क्लियर हो गया होग चैनल को सब्सक्राइब करके तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बैल आइकन को प्रेस कर लिजेगा तो चलिए बहुत बाते हो गई तो यह हमारा फर्स्ट हेरस्टाइल तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने बड़ा वाला कलचर ले लिया है इसी कलचर की मदद से मैं आप लोग को दो हाई बन हेरस्टाइल बताऊंगी जो कि पतले बालों पे भी काफी जद अच्छा लगे पतले हैं चोटे बा लोगा टेक्चर जो थोड़ा सा होए वह अजीब फूला फूला सा है जिसके वाज से मेरे बाल घने दिखते हैं बट इतने ज्यादा घने नहीं है तो मैंने इसको अच्छे से टाइट कर लिया है रबड़ बैंड की मदद से कि अब इसको ले लिए इसके बात से में बालों को टूपार्टS में पोनी का जो हैर है उसको टूपार्ट में इस तरीड कर लूंगी और इस तरीके से कलचर को इस पे लगा दूँगी जैस्ट रबट बैंड के उपर इसके पार से जो आपका हेर है देखें कितने अच्छे से मेरा है और इस तरीके से लिए क्रोश करते हुए, कि ख्लचर के चारो तरफ लपेट देना है बट क्रॉस करने के बाद से हमारा जो ही एर है वो अच्छे से नहीं है हो और इसको मैंने को लिए उसके विपर से थोड़ा फोड़ा सा ट्विस्ट करना है इस तरी के से उगे तो आपका एक बार क्रॉस करते हुई खतम हो जाएगा है यह वहीं पर पिन लगा दीजेगा और लंबे बाला तो आप चार-पांच बार इस तरीके से लपेट लीजेगा बालो को ताकि आपका बन जो है और बड़ा दीके और छोटे बालो पर भी ट्राइग कर सकते हैं जो फ कैसे मेरे बेबी हैस दिख रहे हैं आप इस पर थोड़ा सा सेटिंग्स प्रे अपलाई कर लिजेगा कौन सा सेटिंग्स प्रेब है वह मैं दूसरे हैस्टाइल में दिखाऊंगी तो यह फर्स्ट हैस्टाइल था जो कि बहुत ही प्यारा लगा था चलते हैं सेकेंड झी बड़ावाला क्लचर मैने यूज किया है और इसको भी सारे बालोगों को एक हाई पोणिदेल बना लेनी है अच्छे से कॉम करते हुए तो सारे बालों को अच्छे से उपर गितितरफ कॉम करूदी और इक हाई पोणिदेल बना लूँगी ओके वो अच्छे से कॉम करके जितना उच्छा आपको बनाने है आप चाहो तो लो भी बना सकते हो और चाहो तो हाई भी बना सकते हो बट इस तरीके कि अगर टॉप वगरा पहन दे हो जीन्स पहन दे हो तो हाई पोन बन आपको अच्छा लगेगा आपके बालों पर थोड़े पत और इस तरीके से हैर को दू पार्ट में लगा दिया है। से थोड़ा सा उपर होंके और उसके पार से जो उपर वाल है हमारे उसको हमने इस तरीके से आगेजर के आदा के एक दुसरी साइड के अंदर ही उसको आप के अंदर की तरब से हेर को दबा देंगे फिर दूसरी साइट से लेंगे और फिर से क्लचर को ओपन करेंगे और को क्लचर के अंदर लगा देंगे उसके पार से जो आपका हेर बचा जिस साइट हमारी हेर कम है उस साइट से इसको घुमाते हुए जो आपका हेर बचा उन सारे कर दिया तो बहुत अच्छे से आपका हेर जो है वो सेट हो जाएगा तो बैक से तो मेरे हेर सेट होगे बट फ्रंट से आप देख सकते हो कितने ज़्यादा मतलब हेर है जो छोटे छोटे हेर जो अभी नियू हेर निकलते हैं वेबी हेर वो इस तरीके से उठ जारे है जो कि देखने में काफी गंदा लगता है उसके लिए आपको कॉम पर इस तरीके से सैटिंग स्प्रे ले लेना है और जहां पर अच्छे से पूरा सैट रहता है जब तक आप खुद से अपने बालों को नहीं निकालते हो और यह सैटिंग स्प्रे भी बहुत अच्छा है और यहां से मेरे हेर थोड़े से उठे उठे सी दिखते हैं तो यहां पर मैं एक क्लचर स्वरी जुड़ा पिन लूँगी और इस और मेरे हेर आप देख सकते हो काफी ज़्यादा अजीब से हैं जड़ने की जैसे जड़ने की वज़े से फ्रेंट से थोड़े से निकल जाते हैं तो इस तरीकी से आपको हेर फॉल होता है पतले बाल है तो आप यह सारे हेर स्टाइल कर सकते हो अच्छी लगी हो और हेल्फ नेक्ट वीडियो के साथ तब तक अपना ख्याल रखें और मुझे से सपोर्ट करते हैं थैंक्स पर वाचिंग लव यू अल टेक केर बाबाई